आशा करता हूँ आप से बहुत अच्छे हूँ के विरनाम असे दहां तक नहीं हो सब्सक्राइब आपका बहुत स्वागत है देख रहे हैं कितना सुन्दर नजारा है हर कोई यहां पर जाना पसंद करता है शांती बहुत मिलती है न तो आज हम बात करेंगे दोस्तों बीचेस की तट की बड़ा ही खुब सूरत लगता है वहां पर जाके भारत में बहुत सारे बीचेस है हर कोई गुवा जाना पसंद करता है यह चले जाओ चिन्नई मुंबई जहां पे भी समुद्र है वहां चले जाओ भारत तीनों तरफ से समुद्र से घिरा हुआ है आपको पता ही यह नीचे इंडियन ओशन है अगर हम इस्ट पे चले जाए तो वे ओपिंगॉल वेस्ट पे चले जाए तो अरेबियन सी आसान है कोई जादा टफ नहीं है तो इसलिए भारत में 30 इलाके भी है इंडियन कोस्टल प्रेंस में अल्रेडी कवर कर चुका हूँ दोस्तों मतलब कवर कर रहा हूँ आपको जोगरफी बहुत अच्छे से समझा जाएगी तो आज हम देखेंगे चाप्टर 10 कोस्टल लैंड फॉर्म्स ठीक है देखिए सीधी सी बात है दोस्तों दो ही चीज होती है अगर हम लैंड फॉर्म्स की बात करें क्या होता है इरोजन विंड की वज़े से पानी की वज़े से जो सर्फेस इरोड होते जाते हैं ठीक है मटी हटी जाती है पत्थर तूटते जाते हैं और फिर वो जो पत्थर तूटे है जो मटी हटी है वो कही ना कही डिपॉजिट होगी तो डिपॉजिशन इरोजन डिपॉजिशन सिंपल सी चीज़ है तो landforms की भी बात करें दोस्तों तो यही चीज़ होती है coastal landforms की बात करें तो यही चीज़ होती है erosion और deposition लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा फरक है देखिए दोस्तों river की हमने बात की थी river system की बात की थी मैंने बताया था ना river और यहाँ पे coastal क्योंकि दोनों ही जगा पानी है यहाँ पे समुद्र है वहाँ पे नदी थी तो दोनों ही जगा पानी है तो features लगबग लगबग same है बस यहाँ पे हवा का रोल बहुत ज़ादा हो जाता है ठीक है ना तो यह बहुत ही ज़ादा important है हवा की वज़े से tights आते हैं यह tights जो है टकराते हैं तट से मतलब land से जिसकी वज़े से land forms बन जाते हैं वो कैसे बनते हैं वही तो समझाने के लिए मैं यहाँ पे बैटा हूँ तो अगर हम erosion की बात करें दोस्तों वैसे तो अगर बता दूँ कि marine erosion देखिए erosion वैसे चार फरीके का होता है corrosion मतलब काटना जो rocks करती जाती हैं attrition बड़े बड़े पत्थर आपस में टकराते जाते हैं जिसकी वज़े से वो और छोटे होते जाते हैं बिल्कुल एक sand के form में हो जाते हैं hydraulic action और solvent action solvent action क्या होता है दोस्तों solvent action देखिए यहाँ पे समुद्र का पानी है समुद्र के पानी में नमक होता है जब वो rocks इसे टकराएगा rock solid होती है लेकिन भाईया limestone की बाद करें तो उसमें calcium carbonate होती है न तो जहाँ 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 नमक वाला पानी टकराएगा तो वहाँ पे क्या होगा वहाँ पे होगा chemical reaction जिसकी वज़े से वो टूटना शुरू हो जाएगा landforms बनने शुरू हो जाएगे तो होता है solvent action और hydraulic action water की वज़े से splashing की वज़े से टाइट्स की वज़े से तो यह basically चार अगर हम marine erosion की बात करें तो यह चार तरीके की होते हैं लेकिन दोस सुना होगा लेकिन कभी किसे ने यह सोचा नहीं होगा Cape Town South Africa का शहर है ना ठीक है वैसे South Africa की तीन capital है Cape Town Cape of Cameran कन्या कुमारी जिसको बोलते है Cape of Good Hope South Africa Bay of Bengal, Hudson Bay यह सारे आपने सुने हैं कभी सोचा है Bay of Cape होते क्या है यह coastal landforms है दोस्तों देखिए दोस्तों अगर हम पूरी दुनिया की बात करें तो पूरी दुनिया में क्या है एक तो continents है जो कि solid rock से बने हुए है और दूसरे है water bodies ocean floors है ठीक है तो अब जादा तो उसमें पानी है तो अब दोस्तों अगर हम बात करते हैं तो इन ही water bodies की वज़े से बहुत सारे landforms बन जाते हैं ठीक है अब landforms क्यों बनेगे erosion और deposition की वज़े से तो सबसे पहले हम देखते हैं caves and base कैसे बनते हैं तो यह diagram आपको देखना बहुत ज़दा ज़रूरी है ठीक है यह आप द तकराती हैं तब landforms बनते हैं क्यों बनते हैं क्योंकि इतना इनका force होता है कि जब यह landforms से टकराती है जब यह तट से टकराती है तो वो तो rock से बना होता है अगर cliff है तो वहाँ पे फिर landforms बनने शुरू हो जाता है नहीं तो यह जो आप देख रहे हैं यह जो हवा और जो समुद्र का मिश्रान है, इसमें बहुत सारे sand particles भी present होते हैं, तो ये सब कुछ अपने साथ लेके आती है, और ultimately ये तक पे deposit कर देती है, ठीक है, तो ये एक तरीके का mechanism है, जो wave बनती है, ठीक, तो अब आप ये देख लीजे, ये है, आपको दिख रहा है बे, और ये है, आपको दिख रहा है Cape, ये है Cape, ये है बे, बे में आपको beaches देखने को मिलेंगे, ठीक है न, बंगाल, उस अगर उधर साइड जाएं, तो वहाँ पे आपको बहुत अच्छे-चे beaches देखने को मिलेंगे, तो अब आपको इसमें क्या Cape में land का जादा portion पानी में है, तो अब बिल्कूल सही समझे, Cape वो होते हैं, जिसमें जो land, जो होता है, वो समुद्र की तरफ होता है, देख रहे हैं न, जो land है, वो समुद्र की तरफ है, जो rocks है, वो समुद्र की तरफ है, और बे है, बे में क्या होता है, जो land समुद्र से तो समझ गए होंगे कि लैंड का निकला हुआ भाग, केप, जो कि समुद्र में होता है, और लैंड का आधा, मतलब इरोडेट पार्ट, यानि कि समुद्र का जाधा पार्ट, जो लैंड की तरफ जाएगा, यानि कि जो लैंड पीछे जाएगा, उसको कहते हैं हम B, ठीक है, सम अब ये टॉफ व्यू है, उसका टॉफ व्यू दोस्तों, जैसे अगर आप यहां उपर से देखेंगे, तो इस तरीके का आप, माली जैये, ऐसे पहले लैंड रहा होगा, ठीक, अब यहां अगर बेकी बात करें, तो आप देख रहे हैं, ये रॉक्स है, इतना हिस्सा अगर हवा का जोका आएगा, तो सॉफ्ट रॉक उड़ जाएगी, पानी आएगा, तो सॉफ्ट रॉक को खतम कर देगी, तो यहां पर ये जो एरिया है, वो हटता जाता है, इसको अगर हम देखें, जैसे माली जै कि पहले इस तरीके का लैंड था, ठीक है, और ये समझ में आया असानी से, कोई दिक्कत नहीं, बहुत बढ़ी है, ठीक है, तो ये पहले ऐसे कभी लैंड रहा होगा, लेकिन सिंस ये सॉफ्ट रॉक का एडिया था, इसको पानी बाके ले गया, हवा बाके ले गई, गंजा कर दिया है एक तरीके से, ठीक है, जोक सा पार्ट बेंगॉल है ना, हुटसन बे है, केप ऑफ गुड होग, केप टाउन, आपने देखा ही होगा, तो ये सारी चीज़े हैं, ठीक है, वैसे केप टाउन तो शायद बहुत लोगों ने ना देखा, इन फैक्ट मैंने भी नहीं देखा है केप टाउन, ठीक है, लेकिन बड़ी क्लिफ्स, क्लिफ्स आपने देखा होगा दोस्तों, एक्चुली मैं यहाँ पर फोटो लगाना भूल गया, तो I am really sorry, क्लिफ्स होती हैं दोस्तों इस तरीके, कि आपने देखा होगा, मुवीज में देखा होगा, ये बड़े से पहाड होते हैं, और पहाड के ठीक यहाँ प बहुत उची यहाँ पर mountain होती है, भी Mission Impossible मुवी आई ती, उसमें देखा होगा आपने, last में जो scene होता है, वो आकरी में उसका helicopter cliff पर ये अटक जाता है, और नीचे होता है समुद्र, ठीक है न, तो अगर हम देखें दोस्तों, cliffs बनते कैसे हैं, तो again, यहाँ पर भी erosion होगा, क यहाँ पर यह landform है, अब यह है, आपके, यह समुद्र है, ठीक है, अब यह समुद्र क्या करेगा, यह, यहाँ पर, जहाँ पर यह point of intact होगा, यह क्या करेगा, यह इसको erode करता जाएगा, क्योंकि भाईया, यहाँ तो हवा समुद्र से मिलके, भेंकर waves बना रही हैं, और य यहाँ पर impact हो रहा है, जब अर दस तरीके से, अरे बापने, यहाँ पर impact होगी अब तो, ठीक है, तो यहाँ पर impact हुआ, तो इसको बार बार, जहाँ पर यह touch हो रहे हैं, तो बार बार क्या करेगा, इसको erode करेगा, तो अगर एसी condition होगी, तो यहाँ छोटा सा notch type का बन जा है कि यहाँ पे इसके नीचे material जो है वो deposit होते जाते हैं ठीक है further होता रहता है cuttings होती रहती है तो यहाँ से लेकर यह जो इतना part है यह पूरा का पूरा cut के गिर जाता है और ultimately आपके पास एक बहुत बड़ा सा landform रहता है जिसको हम बोलते हैं cliffs और यह क्यों होता है समुद्र से समुद्र के टकराने की वज़े से जो rocks जो है वो cut cut के गिरने होती है ठीक है तो इनको wave cut platform भी बोला जाता है समझ गए कोई दिक्कत नहीं है आसान है तो इस तरीके से बनते हैं हमारे cliffs फिर से एक बार बता देता हूँ जैसे माल लीजे कि यह आपका landform है यह समुद्र है यह बार बार यहां से टकराता रहेगा एक notch type का create होगा इस तरीके से जो कि point of impact होगा और उसके बाद जो इस तरीके का surface बनता है ठीक है यह आहां बहुत बढ़िया बन गई मेरी डॉइट ठीक है ना इस तरीके का surface बनता है यह आपका समुद्र है ठीक है यह आपका समुद्र और यह जो land है समुद्र के अजहरा होता है वैसे बता दू बहुत यह चल लगता है cliffs को देकना इनफर्ट प्लिफ को वैटना बहुत ही एच्छा लगता है मैंने मुवीज में असली में नहीं देखा है इसलिए जीए बड़े बड़े बोल नहीं देखने चाहिए नहीं बोलने चाहिए जब तक आप वहां पर जाएना उसके बाद तीसरा जो landform आता है दोस्तो वह होता है caves, arc, stack and stump ये तीनों एक ही चीज़ होते हैं ये कैसे होते हैं दोस्तो चलिए बटाक्स आपको बता देते हैं ये देखिए ये हैं आपके caves, arcs, stack, stump बहुत आसान है दोस्तो देखिए cliffs हैं, landform है, क तो ये area जो है वह कटता जाएगा, यहाँ पर दोस्तो एक चीज़ आपको और बता दूए, लगातार, ये waves है ना, ये लगातार waves का attack हो रहा है, ये देखिए, wave वाला area ये है, तीक है न, आपको देखिए नहीं ला, तो लगातार ये wave का attack होता रहता है, जिसकी वज़े से again, softer rock जो है, वो तूटी जाएंगी, तो ये cave टाइप का formation ले लेगा, further वक्त के साथ ये और ज़्यादा टूट जाएगा, उधर से भी तो erosion हो रहा है न, तो इधर से और इधर से, जैसे माल लीजे कि इस तरीके का अगर है, तो यहाँ से erosion हो रहा है, ये cave बन रहा है, ठीक ह जब आप उपर से देखेंगे, further क्या होगा, फिर wave attack होती रहेगी, तो भाईया, ये area भी आपका चला जाएगा, वक्त के साथ साथ ये भी गिर जाएगा, तो ये बन जाता है stack, इसका छोटा भाई, ठीक है, ये पिता जी, उसके बाद, पिता जी के सबसे बड़ा बेटा, उसके बाद ये छोटा बेटा है, stack, ये भी हट गया, ठीक है, समझ गए, ये भी हट गया, और उसके बाद सबसे छोटा बेटा, stump, जब वक्त के साथ साथ, ये भी erode होता जाएगा, और ये बहुत ही छोटा landform हो जाएगा, जिसको कहते हैं, stump, जो की water के आपको अंदर ही मि देखे, ये again, ये cliff है, ठीक है, आपको cliff दिख रही है, अब होता क्या है, ये caves है, ठीक है, अब इसके अंदर जाता रहता है, पानी, पानी जाता रहेगा, ये cave के अंदर पानी जाता रहेगा, पानी जाता रहेगा, तो एक क्या होता है, कि पानी उपर भी बढ़ता रहेगा ठीक है देखे दोस्तों जैसे जैसे पानी इसके अंदर जा रहा है वेव सेट कर रही है तो रॉक्स और इरोड होती जा रही है ये भाई जो क्लेफ है ये और गहरी होती जा रही है गुफ़ा और बड़ी होती जा रही है तो जितनी जादा गुफ़ा अंदर बड़ी होगी प जितना पानी जमा होता है वो निकलता है, टूरिस्ट अट्राक्शन होता है, दोस्तों वैसे आपको बता दू, तो इसको कहते हैं हम blow hole, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है न, तो इसी को बोला जाता है, group, ठीक, कोई problem नहीं है, यह जो आपका shaft दिख रहा है, ठीक है, यह group है, अब अगर हम geo की बात करें दोस्तों, तो यहाँ पर पानी तो जाता जा रहा है, erode होता जा रहा है, तो समय के साथ-साथ, यह जितना पूरा portion है न, यह पूरा ही erode हो जाएगा, तो इसको हम कहते हैं geo, ठीक है, तो यह चीज़ है, यह दोस्तों आपके erosional landforms हो गए, erosional coastal landforms, हमने बात कर ली, अब हम बात करते हैं दोस्तों, deposition, बहुत आसान है, दोस्तों, फटाक से समझा देता हूँ, deposition क्या, जो भी sand particles, जो भी rocks लेके आएंगे, यह दोस्तों आपको बता दू, कि यह थोड़ा सा ऐसे होता है, slanting होता है, जो अगर हम देखे structure, जैसे अधरती गोल है, तो धरती गोल है, तो हम देखते हैं, कि जो समुद्र के तटी इलाके है, वो थोड़े slanting होता है, जैसे भारत का, अगर हम eastern coast की बात करें, तो slanted है, इस तरीके से है, तो होता क्या है, कि यहाँ पे आता है पानी, समुद्र आता है, यह land हो गया, समुद्र आता है, अपने साथ सारी चीज़े लेके आता है, यहाँ पे deposit करेगा, आप अगर माल लिजे, यह plane होता, तो पानी यही पे ही रहता, लेकिन plane होता नहीं है, तो यह क्या करता है, जब backwash करेगा, वापस पानी हटेगा, तो जो भी अपने साथ चीज़े लेके आये है, वो यहाँ पे deposit करता रहेगा, इसी लिए बनते हैं beaches, तो आप देखते हैं न, beaches में अकसर आपको rate मिलेगी, क्यूं होती है वो, इसी वज़े से sand लेके आते है, wind sand लेके आती है, यहाँ पे समुद्र sand लेके आता है, समुद्र stones लेके आता है, समुद्र rocks लेके आता है, और वो सब जगा, आपने rocky beaches भी देखे होंगे, ठीक है न, वहाँ आपने देखा होगा, कि बड़े बड़े पत्थर है वहाँ पे, तो सब वहाँ पे जमा होते जाते हैं, और बनते हैं beaches, लेकिन यह आपको Cape में ही देखने को मिलेंगे, ठीक है न, Cape में ज़ादा, जो beaches अब वो देखने को मिलते हैं, Marine Dune की बात करें, तो यह बहुत बड़े बड़े landforms होते हैं, जो कि sand की वज़े से बनते हैं, ठीक है, कभी-कभी ऐसा होता है कि आपको बहुत दूर चलके जाना होता है, और तब आपको जाके beach दिखाई देता है, पानी दिखाई देता है, एक चीज़ और बता दो दोस्तों, कि यह जो यह इस तरीके से होता है landforms, ठीक है, इस तरीके के clips होती है, तो जो waves आती है, वो straight नहीं hit करती, वो obliquely hit करती है, इस तरीके से waves जो हैं, वो hit करेंगी, ठीक है, क्योंकि यह obliquely hit करती है, अब जाहिड सी बात है, यहाँ पे जादा hit होगी, पीछे जादा hit नहीं होगी, क्योंकि wave तो इधर से आ रही है, तो इसको हम बोलते हैं, इस तरीके के structure को बोलते हैं, हम spit, तो आई हो पे चीज आपको समझ में आई होगी, और यह जो होता है, यह hook तरीके का है, ना, hook के तरीके का, तो इसको बोला जाता है, hook, ठीक है, तो यह चीज है, कभी-कभी आपको यहाँ पे रास्ते भी देखने को मिल जाएंगे, हाँ, उन रास्ते को बोलते हैं, तंबोला, यह आपको low tide में ही देखने को मिलेंगा, high tide में तो सब कुछ, high tide म में बहुती जादा आसानी होती है, तो इसको कहते हैं, हम tombola, t-o-m-b-o-la, इस तरीके के रास्ते को ठीक है, तो यह चीज़ा आई हो, पिछीजा आपको समझ में आई होगी, अब दोस्तों, types of coast की बात कर लेता हूँ, कुछ नहीं है जादा इसमें दोस्तों, देखिए, दो तरीके के coast होते हैं, एक तो coast line of submergence, मतलब जब land जो है, वो पानी के अंदर रहेगा, और coast line of emergence, यानि के land पानी के उपर रहेगा, तो submergence coast की बात करें, तो इसमें Ria coast, Fjord coast, Dalmatian coast, Estrillion coast होते हैं दोस्तों, चलिए, यह आपका homework है, यह आप पढ़िएगा, क्या होता है, ठ बता दूगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, तो यह चार तरीके के coast होते हैं, दोस्तों, आसान है, समझ में आ गया, coastal landforms कैसे बनते हैं, erosion deposition याद रखिए, कभी भी कोई भी landform बनेगा, तो erosion deposition से ही बनेगा, दोस्तों, इसके दो chapter और बचे हैं, फिर physical geography खतम हो जाएगी कौन कौन से chapter बचे हैं, सबसे, इसके बाद तो बचा है, 11 chapter, island and coral reefs की हम बात करेंगे, और इसके बाद, physical geography का आर्करी chapter, oceans की बात करेंगे, तो यह दो chapter बचे हुए हैं, फिर हम human geography को start करेंगे, तो आई हो, पहले चरह आपको पसंद आया होगा, इसको ज़रूर शेयर करो भई लुए हैं, झाण झाण वी बात करेंगे, और इसके बात करेंगे, इसके बात करेंगे, जो खिर हमतले करेंगे, तो बचे हैं, जो थाटँवादे फThe Hai थर चे सीए, जो जो आदिक वाल झाες, लौर पात करेंगे, तो तो एको आषमीय आगया हैं, जो नाrit бы हैंए है हुए